जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल railreview में। दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्यम से रेलवे groupd 2024 में जो आपकी वैकेंसी आने वाली है assistantpointsman, उसकी जो job profile है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जो ये assistantpointsman है ये बेस्ट पोस्ट क्यों है, फीमेल के लिए पोस्ट कैसी है, इसकी salary, promotion, work nature, work profile, इन सब चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। तो जो इस चैनल पर नए हैं उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। assistantpointsman बनने के लिए जो एग्ज़ाम देनी पड़ती है वो है RRC Group D exam देते हैं। assistantpointsman की जो ग्रेड पे है लेवल वन की पोस्ट है जिसकी ग्रेड पे अठारह सौ होती है और उसका जो बेसिक पे है वो अठारह हज़ार होता है। आपकी जो भी Salary कैलकुलेट होगी इसी बेसिक पे पर कैलकुलेट होती है। क्वालिफिकेशन की बात करें assistantpointsman के लिए ओनली टेंथ पास आपका होना कंपलसरी है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें इसमें आपका सी बी टी वन होगा, पी ई टी होगा यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। जब आप P C B T one और पी ई टी में पास हो जाओगे उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपका मेडिकल होगा। मेडिकल assistantpointsman के लिए जो मांगा जाता है वो ए टू मेडिकल मांगा जाता है। groupd की ये एकमात्र ऐसी पोस्ट है जिसके लिए ए टू मेडिकल स्टैंडर्ड मांगा जाता है। बाकी जितनी भी सारी पोस्ट है उनके लिए इससे जो कम मेडिकल स्टैंडर्ड मांगा जाता है। groupd में सबसे high medical standard assistantpointsman का ही होता है। आपका जो सी बी टी एग्ज़ाम होगी उसमें आपका जो नंबर आएंगे उसी के आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। पी ई टी आपका जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है वो आपका ओनली क्वालिफाइंग नेचर का होता है। पी ई टी के लिए फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए जो सी बी टी वन में कैंडिडेट पास किए जाते हैं वो वैकेंसी के तीन गुना कैंडिडेट पास किए जाते हैं। जितनी वैकेंसी उसके तीन गुना कैंडिडेट पास किए जाएंगे। और जो पी डब्ल्यू बी डी कैंडिडेट है उनको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पी ई टी देना नहीं पड़ता है। तो उनकी जो मेरिट है वो किस आधार बनेगी, उनकी जो सी बी टी वन में जितने नंबर आएंगे उसके आधार पर आपकी उनकी मेरिट बनेगी और उनको पी ई टी में क्वालिफाई मान लिया जाएगा। तो P W B D candidate के लिए किसी भी प्रकार का कोई P E T physical efficiency test नहीं होता है। फाइनल सिलेक्शन होने के बाद आपकी ट्रेनिंग होती है। ट्रेनिंग आपकी अट्ठाईस दिन की होती है। ये आपकी Z R T I zonal railway training institute में होती है। वहीं पर आपको रहकर पढ़ना होता है। तो आपकी अट्ठाईस दिन की ट्रेनिंग होगी जहाँ पे आपको रहने के लिए भी हॉस्टल प्रोवाइड किया जाता है, खाने पीने की वहीं पे सब सारी व्यवस्था होती है। उसके बाद आपकी Salary की हम बात करें तो Salary इसमें लेवल वन की पोस्ट है जिसकी ग्रेड पे अठारह सौ होती है और बेसिक पे अठारह हज़ार होती है। इसमें जो कौन कौन से अलाउंस मिलते हैं, इसमें एक तो आपको बेसिक पे मिलेगा जो आपका अठारह हज़ार होता है। उसके बाद आपको डी ए, डियरनेस अलाउंस यानी महंगाई भत्ता मिलेगा जो वर्तमान में पचास परसेंट चल रहा है, लेकिन ये जो महंगाई भत्ता है वो आपका हर छः महीने में चेंज होता है। हर छः महीने में आपका तीन परसेंट से चार परसेंट बढ़ता है, मैक्सिमम तीन परसेंट बढ़ता है। तो साल में आपका हर साल छः परसेंट आपका डी ए यानी महंगाई भत्ता बढ़ता है। उसके बाद है आपका टी ए, ट्रांसपोर्ट अलाउंस। तो रेलवे आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी देती है। ये आपको आपकी ऑफिस से घर जाने और घर से ऑफिस जाने के लिए जो ट्रांसपोर्ट का खर्चा है वो भी रेलवे आपको प्रोवाइड करती है। उसके बाद मिलता है आपको H R A, house rent allowance. यदि आप क्वार्टर लेते हो तो एच आर ए नहीं मिलेगा, यदि क्वार्टर नहीं लेते हो तो आपको एचआरए मिलेगा। ये आपकी बेसिक पे पर कैलकुलेट होता है। जैसे अगर आप एक्स सिटी यानी मेट्रो सिटी में पोस्टेड हो तो आपको बेसिक पे का तीस परसेंट मिलेगा। यदि आप बाई सिटी में पोस्टेड हो तो आपको बीस परसेंट मिलेगा। यदि आप जेड सिटी में पोस्टेड हो तो बेसिक पे का दस परसेंट आपको एचआरए मिलता है। उसके बाद एनडीए नाइट ड्यूटी अलाउंस देती है रेलवे आपको, क्योंकि असिस्टेंट pointsman में नाइट ड्यूटी करनी पड़ती है तो रेलवे आपको अलग से नाइट ड्यूटी अलाउंस के रूप में भी पैसे देती है। उसके बाद है आपका NHA national holiday allowance, यानी असिस्टेंट pointsman में जिस दिन नेशनल हॉलीडे रहेगा उस दिन आपकी अगर छुट्टी नहीं रहती है, उस दिन अगर आप काम करते हो तो आपको NHA national holiday allowance के रूप में भी पैसे देती है। उसके बाद है ट्रैवलिंग अलाउंस यानी टीए। टीए का कब देती है रेलवे? जब मान के चलिए आप ए स्टेशन पे पोस्टेड हो, आपको बी स्टेशन पे काम के लिए जाना पड़ा जो आपके स्टेशन से कम से कम आठ किलोमीटर दूर होना चाहिए, तो ए स्टेशन से बी स्टेशन पर जाने पर रेलवे आपको ट्रैवलिंग अलाउंस के रूप में अलग से पैसे पर डे के हिसाब से देती है। तो इस तरह ये टीए भी मिलता है, लेकिन ये टीए हर के, किसी को नहीं मिलता, क्योंकि आ, सभी की ना आ, जो आ, स्टेशन पे इस तरह ड्यूटी नहीं लगती है। तो इस तरह जो टीए हर किसी को नहीं मिलता, लेकिन अगर जिसको टीए मिलेगा उसके इसके पाँच छः सात हज़ार रुपये टीए के आराम से बन जाते हैं। बात करें हम ग्रॉस Salary के बारे में तो आपकी ग्रॉस पे लगभग तैंतीस हज़ार के आसपास आपकी विदाउट टीए ग्रॉस Salary बन जाएगी। और विद टीए की हम बात करें, यदि आपको टीए भी मिलता है तो लगभग आपकी चालीस हज़ार के आसपास इनिशियल पर मंथ आपकी Salary Assistantpointsman में रहेगी। Assistantpointsman की एक बात यह है कि इसमें आपकी ड्यूटी बारह घंटे की लगती है, आपको बारह घंटे तक काम करना पड़ेगा। यदि कोई बहुत बड़ा स्टेशन है, बहुत बिजी स्टेशन है, तो वहाँ पर आपकी आठ घंटे की ड्यूटी रहेगी, लेकिन मैक्सिमम स्टेशन है जहाँ पर आपकी बारह घंटे की ड्यूटी रहती है। ट्रेनिंग में बात करें तो ट्रेनिंग में आपको सत्ताईस हज़ार रुपये स्टाइपेंड के तौर पे मिलते हैं, जिसमें आपका क्या मिलता है, एक तो आपका बेसिक पे मिलेगा अठारह हज़ार प्लस आपका डीए यानी महंगाई भत्ता मिलेगा जो पचास परसेंट चल रहा है वर्तमान में, तो आपके सत्ताईस हज़ार रुपये स्टाइपेंड के रूप में मिलते हैं। तो इस तरह जो Assistantpointsman है उसकी Salary को इस तरह कैलकुलेट करते हैं। इस जॉब में हम नाइट ड्यूटी की बात करें तो इसमें नाइट ड्यूटी आपकी लगती है, लेकिन महीने में ऐसे जैसे एक स्टेशन पर तीन pointsman रहते हैं तो आपकी महीने में दस दिन आपको नाइट ड्यूटी करनी पड़ेगी। नेशनल हॉलीडे की बात करें तो नेशनल हॉलीडे के अंदर आपकी छुट्टी भी रह सकती है, आपको काम करना भी पड़ सकता है। तो नेशनल हॉलीडे में ऐसा नहीं है कि आपका रेस्ट रहेगा, आपको काम करना भी पड़ सकता है। रेस्ट आपका वीक में एक दिन होगा, ऐसा नहीं है आपको संडे को रेस्ट मिलेगा, आपको मंडे को भी मिल सकता है, ट्यूसडे को भी मिल सकता है। ये जहाँ पर आप पोस्टेड होंगे वहाँ पर आपका जो रोस्टर है उसके हिसाब से आपका रेस्ट रहेगा, लेकिन सप्ताह में आपका एक रेस्ट आपको मिलेगा। वर्क प्रेशर की बात करें तो ये आपका स्टेशन टू स्टेशन डिपेंड करता है। यदि छोटा स्टेशन है तो वहाँ पर किसी प्रकार का कोई वर्क प्रेशर नहीं होता, लेकिन अगर बड़ा स्टेशन है तो वहाँ पर थोड़ा सा काम ज़्यादा होता है। छोटे स्टेशन ऐसे भी होते हैं जहाँ पर pointsman को पूरे दिन कुछ भी काम नहीं करना पड़ता, उसका काम सा, वो सारे दिन बैठा ही रहता है। तो बहुत छोटे स्टेशन है, काफ़ी सारे स्टेशन में मैंने देखा है कि जो Assistantpointsman रहते हैं या pointsman रहते हैं वो कुछ भी काम नहीं करते, क्योंकि वहाँ पे ना तो ट्रेन डीलिंग होता है ज़्यादा, ना आपका ट्रेन स्टेबल होती है, ना ही आपका जो शंटिंग वगैरह का काम है वो होता है। तो इसलिए जो Assistantpointsman का मैक्सिमम स्टेशन पर किसी प्रकार का कोई काम नहीं होता, लेकिन जो जंक्शन स्टेशन या ऐसे स्टेशन जहाँ पर आपकी शंटिंग वगैरह होती है तो वहाँ पर थोड़ा सा काम ज़्यादा होता है। वर्क नेचर की बात करें, ये भी आपका स्टेशन टू स्टेशन डिपेंड करता है। छोटे स्टेशन पर जो आपके Assistantpointsman है या मीडियम रेंज के स्टेशन है उन पर इसमें काम किसी प्रकार का कोई काम नहीं होता, आराम से मज़े की जॉब है। लेकिन अगर आपका बड़ा स्टेशन है तो थोड़ा आपको काम करना पड़ सकता है। work profile की बात करें, ये भी आपके स्टेशन पर डिपेंड करती है। छोटे स्टेशन पर आपकी work profile अच्छी रहती है, बड़े स्टेशन पर थोड़ा सा काम करना पड़ता है। लेकिन ऐसा नहीं है एक स्टेशन पर अगर बड़ा स्टेशन तो एक ही pointsman रहता है, अगर बड़ा स्टेशन है तो एक स्टेशन पर एक साथ आठ आठ दस दस pointsman भी काम करते हैं। तो इस तरह आपका जो स्टेशन टू स्टेशन ये डिपेंड करता है। अगर आपको छोटा स्टेशन मिलता है तो आपके, आप पढ़ाई के लिए काफ़ी सारा टाइम निकाल सकते हो। चाहे आपकी ड्यूटी है वो बारह घंटे की रहती है, लेकिन आपको सुबह से शाम तक सिर्फ आपका एक ही काम रहेगा पढ़ाई का, क्योंकि pointsman को क्या ऑल राइट सिग्नल दिखाना रहता है। बस एक दो गाड़ी अगर उधर डीलिंग रहेगी तो बस एक दो गाड़ी को ऑल राइट सिग्नल दिखाना, बस काम खत्म हो गया, इतना ही काम वहाँ पर रहता है। तो work profile भी स्टेशन पे डिपेंड करती है। ड्रेस अलाउंस की बात करें तो ये ड्रेस अलाउंस हर साल आपको बासठ सौ पचास रुपये मिलता है, क्योंकि जो Assistantpointsman है उसमें ड्रेस कोड रहता है। इसमें जो खाकी टाइप की एक वर्दी होती है तो वो आपको ड्रेस रहती है। तो इसमें आपको ड्रेस अलाउंस प्रति ईयर यानी हर साल बासठ सौ पचास रुपये ड्रेस अलाउंस के रूप में मिलते हैं। छुट्टियों की बात करें तो छुट्टियाँ इसमें थोड़ा आसानी से नहीं मिलती, क्योंकि pointsman को स्टेशन पे कंपलसरी एक pointsman को रहना ज़रूरी है। लेकिन अगर आपके स्टेशन पर आठ दस पॉइंट pointsman है तो आपको छुट्टी आसानी से मिल जाती है। तो इस तरह छुट्टियों की थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है। टाइम फॉर स्टडी, स्टडी के लिए डिपेंड ऑन स्टेशन। अगर छोटा स्टेशन है तो आप सारे दिन आराम से पढ़ सकते हो, किसी प्रकार का आपको कोई काम नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अब बड़ा स्टेशन है तो आपको टाइम मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि टाइम नहीं मिलता, आपको बारह घंटे में कम से कम चार पाँच घंटे आराम से पढ़ाई के लिए आप निकाल सकते हो। छोटा स्टेशन है तो आप बारह घंटे में बारह घंटे आप पढ़ सकते हो, वहाँ पे किसी प्रकार का कोई काम नहीं होता है। फीमेल के लिए हम बात करें तो फीमेल के लिए पोस्ट बढ़िया है, क्योंकि इसमें एक तो आपकी ड्यूटी है जो स्टेशन पे रहती है, आपको प्रॉपर स्टेशन पे ही काम करना पड़ेगा। दूसरा, इसमें किसी प्रकार का कोई ऐसा हार्ड वर्क नहीं करना रहता है, आराम की जॉब है, ऐसे ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फीमेल के लिए पोस्ट ठीक है। वर्क की हम बात करें, इसमें आपको क्या क्या काम करना पड़ सकता है। आपको शंटिंग, अगर कोई बड़ा स्टेशन या यार्ड स्टेशन है तो आपको वहाँ पे शंटिंग करनी होती है। शंटिंग क्या होता है, दो जो ट्रेन होती है उनको या तो आप अटैच करते हो या उनको डिटैच करते हो। इंजन को ट्रेन से, ट्रेन को इंजन से अटैच करते हो या डिटैच करते हो, उसे शंटिंग कहते हैं। तो आपको ये काम करना पड़ेगा। कॉशन ऑर्डर इशू करने का काम रहता है, तो ये कॉशन ऑर्डर बनाकर आपको Station Master देगा, वो साइन सील लगा के आपको दे देगा। आपका काम सिर्फ इतना रहेगा कि एक जो कॉपी है उसको गार्ड को देना और एक एक कॉपी आपको लोको पायलट और असिस्टेंट लोको पायलट को देनी होती है। तो आपको जो कॉशन ऑर्डर देने का काम भी आप ही का होता है। ऑल राइट सिग्नल, जब कोई भी गाड़ी थ्रू आपके स्टेशन से जाएगी तो जो अदर साइड है उससे आपको जो ऑल राइट सिग्नल दिखाना होगा और एक स्टेशन की साइड से Station master all right signal दिखाता है। तो ऑल राइट सिग्नल दिखाने का आपका काम होता है। दूसरा काम होता है आपका Station Master की हेल्प। अगर आपको Station Master किसी भी काम के लिए कहता है जो रेलवे से रिलेटेड है तो वो भी आपको करना रहता है। तो Station Master की हेल्प करना भी आप ही का काम है। पैसेंजर सेफ्टी भी देखनी पड़ती है आपको, छोटा स्टेशन है तो वहाँ पर पैसेंजर सेफ्टी देखनी पड़ती है। ये आपको ट्रेनिंग में ये सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं, आपको फर्स्ट एड वगैरह सब चीज़ सिखाई जाएगी। Close and open LC gate, जो assistantpointsman है इसकी जो पहले वैकेंसी आती थी वो गेटमैन की अलग आती थी, pointsman की अलग आती थी, लेकिन अभी गेटमैन और pointsman को मर्ज कर दिया गया है। इसकी जो वैकेंसी है assistantpointsman के ही नाम पर आती है। मान के चलिए एक स्टेशन पर छः pointsman है तो अब किसी दिन आपको स्टेशन पर काम करवा लिया, किसी दिन आपको गेट पे काम करवा लिया। गेट पे आपका काम रहता है आपको गेट को बंद करना और चालू करना, जो एलसी गेट रहते हैं आपके लेवल क्रॉसिंग गेट, उनको बंद करना और खोलना आपका काम रहेगा। तो इस तरह जो एलसी गेट पे भी हो सकती है एज ए गेटमैन। तो गेटमैन की अलग से कोई वैकेंसी नहीं आती, 2018 में अलग से वैकेंसी आई थी, उसके बाद गेटमैन की अलग से वैकेंसी नहीं आती है। अभी जो assistantpointsman के नाम से वैकेंसी आती है, इसमें आपको किसी दिन आपको गेट पे काम करवाया जा सकता है, किसी दिन आपको स्टेशन पे काम करवाया जा सकता है। उसके बाद यार्ड को चेक करना, जैसे यार्ड में किसी ने कोई पत्थर रख दिया हो या ऐसी कोई प्रॉब्लम आ गई हो तो आप ही को वो जाके चेक करना रहता है। लेकिन ये ऐसा नहीं है डेली के डेली चेक करना रहता है, लेकिन आपको वीक में, मंथ में इस तरह एक बार चेक करना रहता है। Remove any obstructions from track, यानी अगर ट्रैक पे किसी भी प्रकार के कोई सस्पेक्ट लोको पायलट वगैरह को अगर दिखता है तो वो Station Master को बताता है, Station Master pointsman को वहाँ पर सस्पेक्ट को देखने के लिए भेजता है। या फिर आपका कोई पॉइंट सेट नहीं होता है तो Station Master जो pointsman है उसे पॉइंट्स के पास भेजता है, जहाँ पर अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो पॉइंट्स पे तो उसे हटा देता है। तो इस तरह ये काम करना रहता है। स्टेबल ट्रेन, अगर किसी स्टेशन पे ट्रेनों की स्टेबलिंग है तो वहाँ पर ट्रेनों को स्टेबल भी करना रहता है, लेकिन ये हर स्टेशन पे नहीं होती है। ये एक सेक्शन में एक या दो स्टेशन पे ही आपकी स्टेबलिंग करनी रहती है। यदि किसी दिन आपके स्टेशन पर स्टेबलिंग करनी रहेगी तो आपको करनी रहेगी। तो स्टेबलिंग में बस यही होता है, आपको चैन, पैडलॉक, क्लैंप वगैरह ये लगाने होते हैं, आपको हैंड ब्रेक वगैरह सारे व्हीकल के लगाने होते हैं। तो इस तरह ट्रेनों का स्टेबलिंग का काम भी आप ही को करना रहता है। रेडी ट्रेन, जब एक बार ट्रेन आपके स्टेशन पे आके स्टेबल होगी और दो तीन दिन बाद अगर आपके स्टेशन से जाती है तो उसको रेडी करने का काम भी आप ही को रहता है। इसमें आपको चैन, क्लैंप, पैडलॉक जो आपने लगाए थे उनको रिमूव करना रहता है और जो हैंड ब्रेक लगाए थे उनको भी आपको हटाना रहता है। तो ट्रेन रेडी करने का काम भी assistantpointsman का रहता है। चेक पॉइंट, पॉइंट को चेक करने का काम भी रहता है। ये मंथली या वीकली टाइम पे आपका जो पॉइंट्स को चेक किया जाता है, उसका इंस्पेक्शन किया जाता है। तो assistantpointsman भी, Station Master assistantpointsman दोनों साथ में जाते हैं, उस पॉइंट को मैनुअली ऑपरेट करके चेक करते हैं। तो इस तरह जो assistantpointsman के ये काम होते हैं। अब ये काम डिपेंड, ऐसा नहीं है कि एक ही स्टेशन पे ये सारे काम करने रहेंगे, ये जो काम है वो डिपेंड करते हैं स्टेशन टू स्टेशन। अगर छोटा स्टेशन है तो इसमें से एक दो काम ही आपको करने रहेंगे। जैसे छोटा स्टेशन है आपको शंटिंग नहीं करनी रहती, छोटा स्टेशन आपको कॉशन ऑर्डर डेली नहीं देने पड़ते। कभी-कभी अगर आपके कॉशन ऑर्डर अगर इश्यू होते हैं तो ही आपको देने पड़ेंगे, तो मंथ में एक या दो बार आपको कॉशन ऑर्डर देना पड़ता है, जो भी आपको दो चार ट्रेनों को देना पड़ता है, ज़्यादा को नहीं देना पड़ता। ऑल राइट सिग्नल आपको दिखाना पड़ेगा।
पैसेंजर सेफ्टी, अगर छोटा स्टेशन है वहाँ पैसेंजर भी कम रहते हैं तो प्रॉब्लम नहीं आती। एलसी गेट को क्लोज ओपन करने में ज़्यादा काम है नहीं उनमें, तो सिर्फ आपको गेट खोलना और बंद करना है। उसके बाद आपका ए, जो स्टेबल ट्रेन, वहाँ पे ट्रेनें स्टेबल भी नहीं होती छोटे स्टेशन पे, तो ये स्टेबलिंग का काम भी आपका नहीं रहेगा। जब ट्रेन स्टेबल ही नहीं होगी तो रेडी करने की भी कोई बात नहीं आएगी, तो इस तरह का काम भी आपका नहीं रहेगा। तो जो छोटे स्टेशन है उनमें मैक्सिमम काम आपको नहीं करने रहते, सिर्फ दो चार काम आपको करने रहते। बड़े स्टेशन में आपको ये सारे काम करने रहते, लेकिन ऐसा नहीं है बड़े स्टेशन पर एक ही रहेगा, आठ दस pointsman रहते हैं जो एक काम जैसे कॉशन ऑर्डर एक देने जाएगा, ऑल राइट सिग्नल दूसरा दिखाएगा, इस तरह जो बटे हुए रहते हैं। तो ये जो काम होता है वो assistantpointsman का रहता है। अब हम देखेंगे इसके Promotion के बारे में। जैसा कि जो assistantpointsman है, जो उसमें pointsman की आपकी वैकेंसी आती है, इसमें आपको pointsman का काम भी करवाया जा सकता है, गेटमैन का काम भी करवाया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि अगर आप pointsman भर्ती हो तो आपको गेट पे काम नहीं करना पड़ेगा। मंथ में अगर दस दिन आपको गेट पे काम करवा लिया, बीस दिन आपको स्टेशन पर काम करवा लिया, फिर आपको परमानेंट स्टेशन पर काम करवा सकते हैं, परमानेंट गेट पे करवा सकते हैं। ऐसे मतलब उनकी सुविधा के अकॉर्डिंग आपको कैसे भी काम करवाया जा सकता है। Promotion की हम बात करें, इसमें Promotion आपका सीनियरिटी बेसिस पे आपका जो डेजिग्नेशन है वो आपकी चेंज नहीं होती है। आपको जैसे assistantpointsman से आपको pointsman, फिर pointsman फर्स्ट, थर्ड, सेकंड, इस तरह आपकी जो डेजिग्नेशन चलती रहती है, जिसमें आपकी ग्रेड पे अठारह सौ, उसके बाद उन्नीस सौ, चौबीस सौ, अट्ठाईस सौ, बयालीस सौ, जिसमें आपको अठारह सौ उन्नीस सौ जाने में आपको तीन से चार साल लगते हैं। उसके बाद उन्नीस सौ से चौबीस सौ में आपको जाने के लिए पाँच से छः साल लग जाएंगे, चौबीस सौ से अट्ठाईस सौ में आपको जाने के लिए पाँच से छः साल लग जाएंगे, और अट्ठाईस सौ से बयालीस सौ में जाने में भी आपको पाँच छः पाँच से छः साल लग जाएंगे। तो इस तरह जो इसमें Promotion सीनियरिटी बेसिस पे होते हैं। एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम बेसिस पे आपके जो Promotion होते हैं, आपको अगर आप assistantpointsman के रूप में तीन साल की अगर जॉब कर लेते हो तो आप station master, train manager, CCTC इनकी जो एग्ज़ाम है उनको देने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। इसमें जो होता है कि एलडीसी के थ्रू निकलती है, मतलब आपका सिर्फ इसमें assistantpointsman के लिए वैकेंसी आएगी तो वो ही इसमें फॉर्म भर सकते हो। उनके लिए जो इसमें Station Master वगैरह में सिलेक्शन के चांस भी ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि उनके लिए पढ़ने का टाइम काफ़ी मिलता है। जो छोटे स्टेशन पर कोई भी pointsman अगर पोस्टेड है तो उसको सिर्फ पढ़ने का ही टाइम वो काफ़ी मतलब सारे दिन पढ़ सकता है, उसको ज़्यादा कुछ काम करना नहीं रहता है। तो इस तरह इसमें सिलेक्शन के चांस भी काफ़ी रहते हैं। मैं ऐसे काफ़ी सारे जो pointsman उनको जानता हूँ, कम से कम सौ से भी ज़्यादा ऐसे pointsman हैं जो Station Master, ट्रेन मैनेजर और सीसीटीसी के रूप में सेलेक्ट हुए सिर्फ assistantpointsman में तीन से चार साल या पाँच साल नौकरी करने के बाद। एक दो तो ऐसे हैं जो station master, train manager, CCTC तीनों में ही सिलेक्शन हो गया था। तो इस तरह इसमें आसानी से सिलेक्शन हो जाता है। अगर आप थोड़ा भी पढ़ते हो तो आपका station master, train manager, CCTC आप आसानी से बन जाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। जब आप Station Master, ट्रेन मैनेजर बन जाते हो तो उसके बाद आप इन दोनों, ये दोनों बन जाते हो तो आपको पाँच साल अगर बयालीस सौ ग्रेड पे में काम कर, कर लेते हो तो आप एओएम की एग्ज़ाम अटेंड करने के लिए एलिजिबल हो जाते हो। जैसे Station Master बयालीस सौ ग्रेड पे है, इसमें आप पाँच साल काम करिए, आप एओएम की एग्ज़ाम दे सकते हो। एओएम आपकी ऑफिसर रैंक की एग्ज़ाम होती है।
जिसकी जो वैकेंसी है वो कम आती है, लेकिन इसमें सिलेक्शन थोड़ा सा टफ है, लेकिन हो जाता है। ऐसा नहीं है कि इसमें सिलेक्शन नहीं होता। तो आप A O M assistant operational manager बन जाते हो, उसके बाद आपका Promotion से डी ओ एम और उसके बाद सीनियर डी ओ एम। तो इस तरह आप जो सीनियर डी ओ एम तक भी जा सकते हो। तो इस तरह जो assistantpointsman है उसमें Promotion होते हैं, आप ऑफिसर रैंक तक भी जा सकते हो अगर आप में थोड़ा सा भी टैलेंट है तो। उसके बाद जो एग्ज़ाम होती है वो आप, अगर आपके पास बीटेक वगैरह है तो आप जेई की जो डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम निकलती है वो भी आप दे सकते हो। तो इस तरह जो इसमें Promotion, Promotion इसमें अच्छे हैं। pointsman में Promotion जो एग्जाम बेसिस पर उसमें बहुत बढ़िया Promotion है। लगभग अगर कोई जो pointsman थोड़ा भी पढ़ता है तो उसका आसानी से इन जो पोस्ट में सिलेक्शन हो जाता है। बात करें अब हम फैसिलिटी के बारे में, जो assistantpointsman है उसे सिलेक्शन जॉब लगने के बाद उसे कौन-कौन सी फैसिलिटी मिलती है। तो पास और पीटीओ, पास पीटीओ मिलता है जिसमें आपको पहले पाँच साल, आप पाँच साल तक जॉब करोगे तो उसमें एक सेट पास मिलेगा आपको स्लीपर क्लास का और चार पीटीओ मिलेंगे स्लीपर क्लास के। उसके बाद जब आप पाँच साल की सर्विस कंप्लीट कर लोगे तो आपको तीन सेट पास मिलते हैं, जिसमें एक सेट पास आपको थर्ड एसी का मिलेगा और दो सेट पास आपको स्लीपर क्लास के मिलते हैं, और जो आपको चार पीटीओ मिलते हैं वो आपको स्लीपर क्लास के ही रहेंगे, आपको एसी का जो है पास नहीं मिलेगा। आपको जो पाँच साल के बाद सिर्फ एक पास थर्ड एसी का मिलता है, अगर, लेकिन अगर आप Station Master वगैरह में प्रमोट हो जाते हो तो आपको Station Master की जो फैसिलिटी है वो मिलना स्टार्ट हो जाती है। क्वार्टर की बात करें, इनको क्वार्टर टाइप वन का मिलता है जिसमें आपका एक रूम का सेट रहेगा, एक आपकी लेटरिन बाथरूम किचन और एक बरामदा रहता है। मेडिकल फैसिलिटी की बात करें तो आप ऑल इंडिया में जो रेलवे से टाइप कोई भी हॉस्पिटल है, कैसा भी महँगा से महँगा इलाज आप करवा सकते हो, आपको एक भी पैसा देना नहीं पड़ेगा। फिर आपको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस के रूप में दो बच्चों के लिए हर साल पर चाइल्ड तैंतीस हज़ार के तैंतीस हज़ार रुपये के रूप में आपको मिलते हैं चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस के रूप में। फिर जो इनको और फैसिलिटी मिलती है वो आपको सेफ्टी शूज मिलते हैं, रेन कोट मिलते हैं, सी यू जी सिम मिलती है जिसमें आपका डेटा फ्री रहता है, आप कितनी भी बात कर सकते हो, कितना भी आप नेट चला सकते हो। तो इसमें इस तरह जो आपको सी यू जी सिम मिलेगी, आपको रेन कोट मिलता है हर साल और आपको सेफ्टी शूज हर साल मिलते हैं। तो इस तरह की जो फैसिलिटी है वो assistantpointsman को मिलती है। कंक्लूजन की हम बात करें, assistantpointsman जो आपके Promotion के मामले में, work के मामले में groupd की बढ़िया पोस्ट है, क्योंकि इसमें सिर्फ बड़े स्टेशन पे थोड़ा सा काम होता है और बड़ा स्टेशन ज़्यादा बड़े स्टेशन नहीं होते हैं। जो छोटे स्टेशन या मीडियम रेंज के जो स्टेशन है उन पे किसी भी प्रकार का कोई काम करना नहीं रहता है, सिर्फ थोड़े दो चार काम रहते हैं और कोई काम नहीं रहता। तो आपको जो पढ़ाई के लिए टाइम है वो भी आपको काफ़ी सारा मिल जाता है। तो ये रही जो assistantpointsman है उसकी job profile के बारे में हमने इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस किया है। इसी के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।